मैंने इस बार फिर कुछ पॉट्स परचेज़ किए हैं। ये नर्सरी पॉट है जो मैंने परचेज़ किया है। मुझे nursery pots बहुत पसंद आते हैं क्योंकि ये बहुत ही लाइट वेट होते हैं। तो इस बार मैंने हंड्रेड पॉट्स ऑर्डर किए हैं क्योंकि मुझे विंटर में बहुत सारे plants लगाने हैं। नमस्कार, मैं हूँ रीना। स्वागत अपने इस चैनल में जिसका नाम है GARDENING WITH REENA। अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और बेल बटन भी हिट कर दे। और अगर मेरा ये कंटेंट पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक भी कर दे इस वीडियो पे। देखिए, ये मेरा पार्सल इस तरह से रिसीव हुआ है। ये हाफ है, इसमें सिर्फ फिफ्टी पॉट्स है। इससे पहले लास्ट मंथ मुझे फिफ्टी पॉट्स मिल गए हैं। वो पॉट्स मैंने अभी ओपनिंग उसका मैंने शूट नहीं किया था, इसकी वजह से मैंने वीडियो नहीं डाला। ये आज ही मुझे पॉट रिसीव हुआ है तो मैंने इसका एक ओपनिंग वीडियो भी आप शूट कर लिया है सो that मैं आपके साथ शेयर कर सकूँ। इसमें पचास है, इससे पहले पचास पॉट्स थे। ये आठ इंची के पॉट है, डायमीटर आठ इंची है इसका, और जो हाइट है वो साढ़े सात इंची का हाइट है। इसके पास और भी पॉट्स अवेलेबल है और इसमें थ्री कलर्स अवेलेबल है। ये मैंने टेराकोटा लिया है, इसमें एक ब्लैक कलर भी आता है और एक कलरफुल है। तो तीनों के डिफरेंट प्राइसेस है और आप होलसेल में भी ले सकते हैं और रिटेल में भी ले सकते हैं। जैसे मैंने ये हंड्रेड पीसेस ऑर्डर किया है तो मुझे इसे होलसेल में पड़ा है और शिपिंग चार्ज लेके मुझे ये ट्वेंटी रुपीज़ फिफ्टी पैसे पर पीस पड़ा है। पर अगर आप रिटेल में लेंगे तो आपको थोड़ा इससे अधिक लगेगा और अगर आप मिनिमम ट्वेंटी पीसेस करके आप पॉट्स ऑर्डर कर सकते हैं। और भी साइजेस हैं इनके, फोर इंची, four point five inch, six inch, eight inch, ये साइजेस अवेलेबल हैं। तो मुझे टेराकोटा कलर का ही पसंद आया है, इसीलिए मैंने सारे हंड्रेड पीसेस जो पॉट्स हैं वो टेराकोटा के ही ले लिए हैं। और ये एट इंची का जो पॉट है वो परफेक्ट होता है किसी भी प्लांट के लिए। आप विंटर plants इसमें लगा लीजिए या फिर इंडोर plants, या फिर अगर आप न्यू रोजेस ला रहे हैं या फिर नर्सरी से क्यों कोई भी न्यू प्लांट परचेज़ करके लाते हैं तो आप उसे आराम से ये आठ इंची पॉट में लगा सकते हैं। ये देख लीजिए, ये इसका आप, ये बहुत ही पतला होता है, थिन मटेरियल होता है, थर्मोफॉर्म इसे बोलते हैं। ये बहुत ही पतला, आप इसे दबा सकते हैं। ये गिरता भी है तो जल्दी टूटता नहीं है। इससे आपके छत में अगर आप इस सारे हंड्रेड plants भी लगा देंगे तो इसका वेट ज़्यादा नहीं होगा छत पे। और ये देखिए, मेरे बालकनी में भी मैंने इसी टाइप के पहले पॉट्स यूज़ किए। मैं पिछले दो साल से मैं ऐसे ही पॉट्स यूज़ कर रही हूँ, पर वो सारे पॉट्स वैसे के वैसे ही धूप में रहते हैं तो भी इसमें ये जो टेराकोटा का कलर है वो बिल्कुल भी नहीं जाता, वो बिल्कुल वैसे ही मेंटेन रहता है, ये जल्दी डैमेज नहीं होता। बट जो हार्ड प्लास्टिक के पॉट्स आते हैं वो कॉस्टली भी मिलते हैं। और आप देख सकते हैं इसमें मेरा ये जो पाम का प्लांट लगा हुआ वो कैसे हवा से गिर गया था तो टूट गया है। ये रहे plants.
ये मैंने ऑनलाइन ही परचेज़ किया है, यूट्यूब से मैंने एक सेलर मिला था छत्तीसगढ़ का, उसके थ्रू ही मैंने ये परचेज़ किया है। अगर आपको सेलर का कोई डिटेल्स चाहिए तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपको बता दूँगी। अब देखिए मेरे छत में आपने देखा है, मैं टेरेस में बहुत सारे plants हैं, जैसे ये एग्लोनिमा का प्लांट है, टिफिन बेकिया, सबको मैंने लगा रखा है। इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलती हूँ अगले वीडियो में।